हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा मैथ्स का Practice Set 45 करने वाले हैं। तो Practice Set 45 में जितने क्वेश्चन मैं आपको सारे सॉल्व करूंगा, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। लेकिन देखो, सबसे पहले कुछ फॉर्मूलाज है जो आपको जानना है, उसके बाद हम ये प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। ओके, तो देखो यहाँ पर देखो क्या है, हम हमारा जो फॉर्मूला यूज होने वाला है ये वाले प्रैक्टिस सेट में, सबसे पहले एरिया ऑफ अ स्क्वायर। इससे पहले हम perimeter of square, perimeter of rectangle निकाले थे। अब एरिया ऑफ स्क्वायर हम इसमें देखने वाले हैं। तो एरिया ऑफ स्क्वायर जो है उसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो यहाँ पर साइड मल्टीप्लाई बाय साइड, ठीक है, जिसको हम लिख सकते हैं साइड स्क्वायर। क्लियर हो गया? देखो यहाँ पर साइड मल्टीप्लाई बाय साइड, जिसको हम साइड स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। स्क्वायर मतलब मालूम है ना क्या होता है, जितनी भी जो भी पावर में जो नंबर रहता है उतनी बार हमें उसको मल्टीप्लाई करना रहता है। तो देखो ये साइड है, पावर में कितनी बार नंबर है, दो बार है, तो दो बार साइड इंटू साइड, तो यही हो गया। क्लियर। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ, जिसको हम एल इंटू बी लिख सकते हैं। एल मतलब लेंथ, बी मतलब ब्रेड्थ। क्लियर हो गया। ये है एरिया ऑफ स्क्वायर और एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला। इससे पहले हम Perimeter of square का फॉर्मूला देखे थे और Perimeter of rectangle, ये area of square, area of rectangle का फॉर्मूला है। क्लियर हो गया एकदम। चलो अब आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं प्रैक्टिस सेट की तरफ। यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले if the side of a square is 12 centimetre find its area. क्या बोल रहे हैं, एक स्क्वायर है जिसका साइड है 12 सेंटीमीटर, हमें उसका एरिया फाइंड करना है। जैसे कि आपको मालूम है स्क्वायर का हर एक साइड इक्वल होता है, तो क्योंकि एक साइड का हमें मालूम है मेजरमेंट कितना है, तो इसके लिए हमें सारे साइड का मालूम है। ओके, अब फाइंड इट्स एरिया बोला तो एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या, अभी हमने पीछे देखा था, साइड मल्टीप्लाई बाय साइड, या तो साइड स्क्वायर आप बोल सकते हो। क्लियर, तो चलो करते हैं। तो यहां पर देखो क्या है पहला क्वेश्चन हमारा, साइड ऑफ द स्क्वायर हमें दिया हुआ है 12 सेंटीमीटर, जो हमारे स्क्वायर का साइड है उसका मेजरमेंट। एरिया हमें पता नहीं है, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ द स्क्वायर इसका हम area of square square इसका हम फॉर्मूला लगाने वाले हैं। तो चलो लगाते हैं। तो यहां पर देखो हम क्या लिखेंगे, हम यहां पर लिखने वाले एरिया ऑफ अ स्क्वायर। तो क्या फॉर्मूला है एरिया ऑफ अ स्क्वायर का, साइड मल्टीप्लाई बाय साइड या तो साइड स्क्वायर, आप जो लिखना चाहो वो लिख सकते हो। ठीक है, तो क्या हम लिखें, चलो हम लिख देते हैं साइड स्क्वायर ही लिख देते हैं, side square. Okay, equal to का साइन। अब साइड हमारे पास कितनी है जो हमें दिया गया है क्वेश्चन में, वो देखो है 12 सेंटीमीटर, तो हम यहां पर लिख देते हैं 12 का स्क्वायर, ठीक है। 12 सेंटीमीटर था, इसके लिए साइड की जगह 12 का स्क्वायर। अब देखो ये जो स्क्वायर, ये जो रहता है पावर में अगर कोई नंबर दिया रहता है इसको हम पावर बोलते हैं, 12 रेस टू 2 या तो 12 स्क्वायर आप इस-, इसको बोल सकते हो। तो ये जो नंबर रहता है ना उसको उतनी बार मल्टीप्लाई करो जितनी बार पावर में रहता है। अगर आपको इसको सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई करना है, तो ये देखो 12 कितनी बार है, दो बार है, मतलब कि 12 को हमें 12 मल्टीप्लाई बाय 12 दो बार इसको आपस में मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो इक्वल टू का साइन, 12 12 ज़र क्या होता है बताओ, वो 144 होता है। अगर आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो, 12 टू ज़र क्या होगा, 24, 24 का 4 यहाँ पे, और 2 कैरी ओवर में 12 वन ज़र क्या होगा, 12 प्लस 2 जो कैरी ओवर में था 13 14, तो यहाँ पे मिलेगा 144 क्या है सेंटीमीटर था, तो 144 सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके ठीक है। तो सेंटीमीटर स्क्वायर कैसा है हमारा आंसर, क्योंकि देखो हमारा जो साइड ऑफ द स्क्वायर था वो क्या था, 12 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे क्या साइड स्क्वायर है, तो 12 का अगर स्क्वायर हम निकाले 144 आया तो सेंटीमीटर का भी स्क्वायर निकलेगा ना, तो सेंटीमीटर मल्टीप्लाई मतलब देखो side by side multiply by side होता है, तो जब सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय सेंटीमीटर होगा तो आएगा आपका सेंटीमीटर स्क्वायर, या तो यहाँ पे सेंटीमीटर का भी स्क्वायर निकलेगा तो क्या होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। क्लियर हो गया, समझ गया आप कैसे सेंटीमीटर स्क्वायर आया। तो देखो मैंने आपको कराया था ना, आपको याद होगा कि मैथ्स में क्या होता है, हमारा जो वेरिएबल होता है जब वो आपस में मल्टीप्लाई होता है तो उनका पावर ऐड हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही हुआ है, आप सिंपल याद रखो, सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय सेंटीमीटर होगा तो स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे साइड स्क्वायर हुआ है, ठीक है। जब सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय सेंटीमीटर होगा स्क्वायर आ जाएगा, ओके क्लियर। तो हम अपना फाइनल आंसर कैसे लिखेंगे, देखो कुछ इस तरीके से लिखेंगे, the area of the square is 144 centimetre. यहाँ पे हमारा फाइनल आंसर हमें मिल गया, क्लियर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर 2 में क्या है आपको, यहाँ पर बोल रहे हैं if the length of a rectangle is 15 centimetre and breadth is 5 centimetre, find its area. हमें रेक्टेंगल का लेंथ और ब्रेड्थ दिया हुआ है, हमें इसका एरिया फाइंड आउट करना है। तो सिंपल है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला लगाएंगे, हमें इसका एरिया मिल जाएगा रेक्टेंगल का, ठीक है। एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला हमने क्या देखा था, length multiply by breadth, clear. चलो चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। तो देखो यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड में हमें क्या दिया गया है, लेंथ हमें दिया था 15 सेंटीमीटर, ब्रेड्थ हमें दिया था रेक्टेंगल का 5 सेंटीमीटर, ओके। हमें क्या ढूंढना था, एरिया। तो क्योंकि हमें लेंथ और ब्रेड्थ मालूम है तो हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला लगाएंगे अपना रेक्टेंगल का एरिया ढूंढने के लिए। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, area of rectangle, the area of rectangle equal to, क्या फॉर्मूला है, लेंथ multiply by breadth. देखो मैं पूरा इसके लिए लिख रहा हूं आपके समझने के लिए, बाद में आप सिर्फ L into B, L multiply by B लिख सकते हो, ठीक है, चलेगा तो भी। तो इक्वल टू का हम साइन डालते हैं, लेंथ हमें कितना दिया गया 15 सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पर डाल देंगे 15 सेंटीमीटर लेंथ की जगह, मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ, ब्रेथ कितना दिया हमें 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे 5 सेंटीमीटर डाल देंगे। ओके, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हमें हमारा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हमें मिलेगा 15 फाइव क्या होता है 75, तो हमें मिलेगा यहाँ पर 75 क्या था सेंटीमीटर था, तो सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर कैसा है आपको पता है, बताया मैंने आपको, सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय सेंटीमीटर होगा तो क्या हो जाएगा, ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हमें मिल गया, तो हम फाइनल आंसर लिख देते हैं। कैसे लिखेंगे, कुछ इस तरीके से लिखेंगे हम कि the area of the rectangle is 75 centimetre square. Clear हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बोल रहे हैं, the area of a rectangle is 102 square centimetre, if its length is 17 centimetre what it, what is its perimeter. क्या बोल रहे हैं कि अगर एक रेक्टेंगल है उसका एरिया 102 स्क्वायर सेंटीमीटर है और उसका एक लेंथ जो है वो 17 सेंटीमीटर है और हमें उसका Perimeter ढूंढने के लिए बोला गया है। क्लियर हो गया। तो देखो यहाँ पे हमें क्या क्या दिया है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल दिया है और लेंथ ऑफ रेक्टेंगल दिया है, ये दो चीज दी है। हमें क्या बोला गया है, Perimeter ऑफ रेक्टेंगल ढूंढने। तो Perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है बताओ, Perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है two length, two multiply by length plus two multiply by breadth, या तो आप बोल सकते हो टू मल्टीप्लाई बाय ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ। तो यहाँ पे देखो हमें सिर्फ लेंथ दिया गया है, हमें Perimeter ऑफ रेक्टेंगल के लिए two multiply by length plus breadth दोनों चाहिए। तो हमारे पास सिर्फ लेंथ है, ब्रेथ नहीं है। तो हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ स्क्वायर जो है दिया है इसकी हेल्प से हम ब्रेथ भी ढूंढेंगे, ठीक है, ये हम ढूंढ कर निकालेंगे, फिर Perimeter ऑफ स्क्वायर ढूंढ लेंगे। सिंपल था कि नहीं बताओ। चलो हम चलते हैं अपने नोटबुक की तरफ। तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा ये, इसमें हमें क्या क्या चीज क्वेश्चन में दी गई थी वो है the area of a rectangle कितना था 102 स्क्वायर सेंटीमीटर, लेंथ हमें दी थी 17 सेंटीमीटर। हमें ढूंढना क्या है, Perimeter ऑफ, ऑफ रेक्टेंगल। तो Perimeter ऑफ रेक्टेंगल ढूंढने के लिए हमें लेंथ और ब्रेथ दोनों मालूम रहनी चाहिए, क्योंकि Perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या है आपको पता है ना, टू मल्टीप्लाई बाय, यहां पर देखो मैं साइड में दिखाता हूं, two multiply by length plus breadth, जिससे, जिसमें से हमें लेंथ मालूम है हमारा, ब्रेथ नहीं मालूम है। तो हम ब्रेथ पहले फाइंड आउट करेंगे Perimeter निकालने से पहले। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल की जो वैल्यू दी गई है इसकी हेल्प से हम नि-, निकालेंगे अपना ब्रेथ। तो देखो यहां पर form, therefore the area of a rectangle. हम यहाँ पर एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला लिखने वाले हैं, ठीक है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है बताओ, अभी हमने देखा था length multiply by breadth. L क्या है, लेंथ है, बी क्या है, ब्रेथ है। इसमें से हमें एरिया ऑफ रेक्टेंगल मालूम है कितना है, 102। हम यहाँ पर लिखेंगे देयरफॉर 102 इक्वल टू लेंथ क्या है हमारा, हमें दिया है 17 सेंटीमीटर, तो 17 मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ हमें नहीं मालूम, हम इसको ढूँढने वाले हैं, तो यहाँ पे ब्रेथ। अब क्या करना है यहाँ पर, देयरफॉर हमें बी फाइंड आउट करना है तो बी को यहीं रखेंगे, 17 को ये साइड ले लेंगे, तो 102। अब क्योंकि 17 यहाँ मल्टीप्लिकेशन में है, जब इक्वल टू के दूसरे साइड जाएगा तो ये डिवीजन में आ जाएगा अपॉन 17 इक्वल टू बी। अब क्या करते हैं, ताकि आपको समझने में आसानी हो, हम क्या करेंगे, दोनों को इंटरचेंज कर देते हैं, ये इसको ये साइड, इसको ये साइड ले लेते हैं, ठीक है ना। तो चलो करते हैं, देयरफॉर बी इक्वल टू यहाँ पे क्या है 102 अपॉन 17। अब देखो आपको क्या करना है, 17 के टेबल में देख आपको 17 से इसको 102 को डिवाइड करना है, क्योंकि देखो 10 क्या है, 17 से छोटा है, तो 10 तो डिवाइड होगा नहीं, तो हमें पूरा लेना पड़ेगा 102। तो 17 का टेबल पढ़ो, देखो हंड्रेड, 102 कब आता है, तो अब देखो 17 सिक्स ज़ार क्या होता है, हंड्रेड, 102। आप, आप टेबल भी पढ़ के देख सकते हो, सेवनटीन वन ज़ार सेवनटीन, सेवनटीन टू ज़ार थर्टी फोर, सेवनटीन थ्री ज़ार फिफ्टी वन, सेवनटीन फोर ज़ार सिक्सटी एट, सेवनटीन फाइव ज़ार एटी फाइव, सेवनटीन सिक्स ज़ार हंड्रेड एंड टू। क्लियर हो गया। तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेवनटीन वन ज़ार सेवनटीन, सेवनटीन सिक्स ज़ार हंड्रेड एंड टू। इसका मतलब ये हुआ जो हमारा ब्रेथ हमें मिला है यहाँ पर, देयरफॉर बी जो हमें ब्रेथ मिला है इक्वल टू कितना मिला है, 6 सेंटीमीटर। क्लियर हो गया, समझ गए आप। अब हम क्या करेंगे, हमें 6 सेंटीमीटर हमारा ब्रेथ मिल गया है। अब हम perimeter of a rectangle find out कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास लेंथ और ब्रेथ दोनों आ गया है। तो हम कैसे लिखेंगे अभी आगे, हम यहां पर लिखेंगे therefore the perimeter of a rectangle, इसका हम फॉर्मूला लिखने वाले हैं, ठीक है। Perimeter ऑफ अ रेक्टेंगल का क्या फॉर्मूला होता है, equal to 2 multiply by length plus breadth, ठीक है। तो इक्वल टू का साइन 2 मल्टीप्लाई बाय लेंथ हमें कितना दिया हुआ था, पहले से दिया है, यहाँ पर देखो क्वेश्चन में क्या लेंथ दिया है, 17 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पर लिखेंगे 17 प्लस ब्रेथ अभी हमने फाइंड आउट किया है क्या है, 6 प्लस 6। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे 2 मल्टीप्लाई बाय 17 प्लस 6 क्या हो जाएगा, 23 होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी थ्री। अब क्या होगा, अब बचता क्या है टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो पहले देखो बोर्ड मास का रूल आपको मालूम है, सबसे पहले ब्रैकेट के अंदर वाले ऑपरेशन आपको करने रहते हैं, ठीक है, हमने कर दिया। अब 23 आ गया हमारे पास, टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी थ्री, अब इसे करते हैं मल्टीप्लाई, तो, तो देखो टू थ्री ज़र क्या होगा सिक्स और टू टू ज़र क्या होगा फोर। तो हमें यहाँ पर क्या हमारा आंसर मिला है 46 सेंटीमीटर। ओके, ये है आपका फाइनल आंसर। अब आप अपना फाइनल आंसर लिख सकते हो क्योंकि हमें पता चल गया, हमें Perimeter ऑफ रेक्टेंगल बोला गया था ढूंढने के लिए। तो हम कैसे लिखेंगे, कुछ इस तरीके से लिख देंगे हम कि the perimeter of the rectangle is 46 centimetre. Clear हो गया, एकदम ईजी था कि नहीं, है ना, ईजी था। तो अब हम चलते हैं हमारे Practice Set 45 के लास्ट वाले क्वेश्चन पे, जो है क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है। तो चलो करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। अभी यहां पर देखो आपको क्वेश्चन नंबर 4 में क्या बोला गया है, यहां पर बोले if the side of a square is tripled, क्या बोल रहे हैं कि अगर एक जो स्क्वायर का साइड होता है अगर हम उसको ट्रिपल्ड करें, मतलब 3 गुना बड़ा बड़ा कर दें, how many times will its area be as compare to the area of the original square. क्या बोल रहे हैं, अब जब हमने ट्रिपल कर दिया स्क्वायर के साइड को, तब उसका एरिया जो ओरिजिनल वाला या जो पुराना वाला स्क्वायर था उससे कितना बड़ा होगा। देखो क्या बोल रहे हैं, हमारे पास एक ओरिजिनल स्क्वायर है, हमने एक नया स्क्वायर बनाया जिसका साइड जो है वो, वो ओरिजिनल से ट्रिपल्ड हो गया है। अब क्या बोल रहे हैं कि जो नया हमें हमने स्क्वायर लिया जिसका साइड, साइड, साइड ट्रिपल्ड है, उसका एरिया पुराने वाले से कितना बड़ा होगा वो हमें बताना है। तो एकदम सिंपल है, हम एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला लगा के ये फाइंड आउट करने वाले हैं। क्लियर? तो चलो हम चलते हैं नोटबुक की तरफ, देखते हैं ये कैसे करना है। तो देखो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 4। इसमें देखो मैंने क्या किया है, दो स्क्वायर बनाया है, जैसे कि हमें क्वेश्चन में बोला गया था कि एक ओरिजिनल स्क्वायर है, एक न्यू स्क्वायर है। तो हमने क्या देखा था क्वेश्चन में कि जो ओरिजिनल स्क्वायर है उसका हमने क्या लिया है, साइड जो लिया है एक हमने ए ले लिया है मान लो, ठीक है, ये ले लिया है। और क्या बोल रहे हैं, जो न्यू स्क्वायर है वो ओरिजिनल स्क्वायर से ट्रिपल है उसका साइड, तो अगर इसका ए साइड है तो इसका 3 हो जाएगा क्योंकि ये ट्रिपल इसका साइड है। हमने ये लिख दिया। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है कि जो न्यू स्क्वायर है इसका एरिया ये पुराने वाले ओरिजिनल वाले से कितना बड़ा रहेगा, वो हमें फाइंड आउट करना है। क्लियर? तो चलो करते हैं, एकदम सिंपल है, टेंशन नहीं लेने का, आराम से करो। तो सबसे पहले हम यहां पर लिखेंगे कि let the side of the original square be, कितना हम लेंगे, जो ओरिजिनल स्क्वायर है इसका साइड हमने कितना लिया, ए लिया है, तो यहां पर ए डाल देंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका देखो हमें क्या बोला गया है कि इसका एरिया इससे कितना बड़ा रहेगा, तो ये जानने के लिए हमें पहले इसका एरिया निकालना है, फिर इसका निकालना है, फिर दोनों को कंपेयर करेंगे कि ये इससे कितना बड़ा है। क्लियर, समझ गए आप? तो हम चलो अब क्या करेंगे यहां पर, देयरफॉर अभी हम ओरिजिनल स्क्वायर का एरिया निकाल रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर लिखेंगे therefore area of original square equal to, क्या फॉर्मूला है बताओ? एरिया का फॉर्मूला साइड स्क्वायर, मालूम है ना आपको? Area side multiply by side या तो साइड स्क्वायर। तो हम यहाँ पर लिखेंगे साइड स्क्वायर इक्वल टू, तो साइड कितनी है ओरिजिनल स्क्वायर की? ए है, तो हम यहाँ पर डाल देंगे ब्रैकेट में ए स्क्वायर। तो ब्रैकेट ओपन करेंगे, क्या हो जाएगा यहाँ पर ए स्क्वायर। क्लियर हो गया? ये हमारा मिला है एरिया ऑफ ओरिजिनल स्क्वायर, ये हमने फाइंड आउट किया है। सिंपल था कि नहीं? अब चलते हैं न्यू स्क्वायर, इसका फाइंड आउट करने के लिए। तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेम चीज लिखेंगे, let the side of the new square, original square इसका लिए था, अब न्यू स्क्वायर का लेने वाले हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे let the side of the new square be, क्या, let the side of the new square, ये न्यू स्क्वायर का साइड हमने कितना लिया था? थ्री ए। यहां पर देखो थ्री ए, क्योंकि इसके ये ट्रिपल था, तीन गुना ज्यादा था, तो ये थ्री ए है, तो हमने थ्री ए लिखा है, तो यहां पर लिख देते हैं थ्री ए। अब हम क्या करेंगे, हमारा जो न्यू स्क्वायर है उसका हम एरिया निकालेंगे, ठीक है। यहां पर लिखेंगे therefore area of new square equal to, क्या फॉर्मूला है एरिया ऑफ स्क्वायर का? साइड स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे हमारी साइड जो न्यू स्क्वायर की साइड वो कितनी है? थ्री ए है, जैसे कि आप देख सकते हो थ्री ए था, तो ये डालते हैं हम यहाँ पर थ्री ए स्क्वायर, ठीक है। तो जो स्क्वायर लगने वाला है ये ए के लिए भी लगेगा, थ्री के लिए भी लगेगा, ओके। तो देखो कैसे होगा ये, यहां पर हम लिखेंगे थ्री स्क्वायर, आप बोल सकते हो इसमें स्क्वायर है, मल्टीप्लाई बाय ए स्क्वायर, ऐसे आप लिख सकते हो। तो देखो यहां पर थ्री स्क्वायर क्या होता है, थ्री स्क्वायर मतलब जितनी भी पावर में नंबर दिया गया उतनी बार मल्टीप्लाई करो, दो बार है तो थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, दो बार हमने मल्टीप्लाई कर दिया, और मल्टीप्लाई बाय ए स्क्वायर, ये तो ऐसा ही रहेगा, अब ये इसका कुछ सिंप्लीफाई नहीं होगा, ये हो चुका है। अब यहाँ पर देखो थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री कितना हो जाएगा, नाइन, और ये क्या है ए स्क्वायर। तो यहां पर देखो हमें क्या मिला है, area of new square nine A square. अगर आप ध्यान से देखोगे ये जो हमारा नाइन ए स्क्वायर जो है, ये सॉरी ये जो ए स्क्वायर जो है यहां पर देखो ये ए स्क्वायर जो है ये क्या है, हमारा एरिया ऑफ ओरिजिनल स्क्वायर है। देखो इसका एरिया है, ओरिजिनल स्क्वायर का एरिया है ए स्क्वायर ये, तो हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, equal to nine multiply by, इसकी जगह, जगह हम लिख रहे हैं क्या, area of original square, area of original square. ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमें एरिया ऑफ न्यू स्क्वायर चाहिए तो उसके लिए हमें अपना जो ओरिजिनल स्क्वायर है उसको 9 से मल्टीप्लाई करना है। मतलब कि ये न्यू स्क्वायर ओरिजिनल स्क्वायर से 9 टाइम्स बड़ा है, 9 गुना बड़ा है। क्लियर हो गया, समझ गए आप? तो अब हम क्या करेंगे, हमें पता चल गया है हमारा जो एरिया ऑफ न्यू स्क्वायर है वो एरिया ऑफ ओरिजिनल स्क्वायर से 9 टाइम बड़ा है, नाइन, 9 गुना बड़ा है। तो अब हम, हमारा फाइनल आंसर लिख देंगे। कैसे हम लिखने वाले हैं, यहाँ पर देखो कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने लिख दिया है the area of the new square is 9 times of the area of original square. मतलब कि जो हमारा एरिया ऑफ न्यू स्क्वायर है वो हमारे ओरिजिनल स्क्वायर से 9 टाइम्स बड़ा है, 9 गुना बड़ा है। ठीक है, ये हमारा फाइनल आंसर, जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो एरिया ऑफ न्यू स्क्वायर था, एरिया ऑफ, अ, न्यू स्क्वायर जो 9 टाइम्स ओरिजिनल स्क्वायर के था। जब ओरिजिनल स्क्वायर से देखो ओरिजिनल स्क्वायर का फ-, ये है हमारा आंसर, तो इससे जब आप 9 से मल्टीप्लाई करोगे तब आपको एरिया ऑफ न्यू स्क्वायर मिलने वाला है। इसका मतलब क्या हुआ, वो 9 टाइम्स उससे बड़ा है। क्लियर हो गया, समझ गए आप? तो यहाँ पर हमारा ये प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो गया। आई होप ये आपको अच्छे से समझा होगा। आप इसके अच्छे से प्रैक्टिस कर लो ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.